हेलो दोस्तों, नमस्ते, राम राम, कैसे हैं आप सब? मैं हूं उषा सैनी और दोस्तों आज मैं आपको इस फ्रिल का एक और तरीका बनाना बताऊंगी। एक दीदी हैं मधु लांबा जी, उनका कमेंट आया था कल मेरे वीडियो पे, पर परसों मैंने ये वाला डिज़ाइन डाला था। तो एक तो उन्होंने ये पूछा था कि पाँच साल के बच्चे के हिसाब से स्वेटर में कितने फंदे डालें और ये जो फ्रिल बनानी हो अगर, तो इस फ्रिल में कितने फंदे डालेंगे तब हम हमारा सही हिसाब बनेगा। तो इसके मैं आज एक दूसरा तरीका भी बताऊंगी जो आसानी से बिना हिसाब लगाए बना सकते हैं, क्योंकि ये कई लोगों ने फिर मेरे से कल और आज भी पूछा, जो लोग मेरी वीडियो देखते हैं, कि ये आपने जो डिज़ाइन डाला है इसको फंदे हम किस हिसाब से डालेंगे। तो इसके दो तरीके हैं बनाने के डिज़ाइन। एक तो ये नीचे से हम बॉर्डर बना के ऊपर तक ले जाते हैं और फिर जितने फंदे हमें यहाँ डालने होते हैं उस हिसाब से हमें फंदे डालने। अब जैसे अगर हमें नीचे से बॉर्डर बनाना है तो इसमें हमें उस हिसाब से फंदे डालने हैं। जैसे मैंने इसमें तीन उल्टे और नौ सीधे लिए हुए हैं, क्योंकि जो ये नौ फंदे हैं ये हमारा ऊपर एक फंदा हो जाएगा। तो हम फंदे इसमें इस तरीके से लें, जैसे तीन नौ तीन नौ, तो ये चार चार के हिसाब से हमें फंदे लेने होंगे। अगर ये ऊपर हमारा हिसाब सही बनेगा, जैसे ये चौथा फंदा है तो इसको नौ लेकर चलें। तो इसका मैं एक आसान सा तरीका और बता देती हूँ कैसे इसको बनाना है। और अगर इस, इसके हिसाब से आपको बनाना है, उन्होंने पूछा था पाँच साल के बच्चे के हिसाब से हमें कितने डालने हैं। पाँच साल के बच्चे के हिसाब से अस्सी फंदे या पिचासी फंदे हमें डालने होते हैं वैसे। और हमें ऊन के ऊपर देखना होता है। अगर मान लो ऐसी ऊन है मोटी वाली, थोड़ी सी मोटी ऊन होती है, तो इसमें हम डाल लें चालीस या पैंतालीस जोट, और अगर ये पतली वाली है तो इसमें हम पचास जोट, सौ फंदे भी डाल सकते हैं। तो अस्सी, पिचासी और नब्बे के बीच में वो बच्चे की थोड़ी सी सेहत के हिसाब से भी और बढ़ता बच्चा है तो थोड़ा से हमें फंदे ज़्यादा ही डालने होते हैं। तो अस्सी और पिचासी फंदे आप डालने अगर इस तरह की ऊन आप ले रहे हैं। और थोड़ा सा और बड़ा बनाना है तो आप इसमें पैंतालीस जोट नब्बे फंदे डाल ले। और उसके बाद ये बॉर्डर आप नीचे की बजाय आप इसको इस तरीके से बनाओ। पहले इसको बॉर्डर बना लो ऊपर तक, जितना बड़ा इसको थोड़ा सा बढ़ा भी सकते हैं हम। जैसे अब मैंने ये नौ फंदों का है तो इसमें ऊपर ग्यारह, तेरह, पंद्रह तक थोड़ी सी बड़ी फ्रिल हो जाएगी और थोड़ा अगर बच्चा बड़ा भी है तो उसमें और ज़्यादा सुंदर लगेगी। तो इसका तरीका यही है कि जितने भी फंदे हमें डालने हैं स्वेटर में, मान लो अगर मैंने यहाँ अस्सी फंदे डालने हैं तो अस्सी फंदे डाल के और फिर हमें ये तीन और एक, तीन एक सीधे की एक सिलाई बनानी है। अभी मैं बना के दिखाऊंगी।
और फिर पहले हम इसको ऐसे बॉर्डर बना लें नीचे से लेके ऊपर तक, और फिर उसके बाद यहाँ फंदे घट जाएँगे और इधर से हम फिर फंदे उठा के इसका बॉर्डर बना सकते हैं। तो वही तरीका आज मैं शेयर करूँगी। और वो मैंने बता ही दिया कि पाँच साल के बच्चे के हिसाब से आप ऊन के हिसाब से देख लें, पैंतालीस या पचास जोट डाल सकते हैं हम आराम से। और उसके बाद बॉर्डर बनाए तो ये नौ, ये जो एक फंदा ऊपर आ जाएगा चौथ तीन और एक के बाद, तो इसके हमें नौ फंदे लेने होंगे, उसी हिसाब से नीचे फंदे डालने। अस्सी फंदों के हिसाब से अगर आपको बनाना है तो दो सौ पचास फंदे डालने पड़ेंगे और एक दो कम ज़्यादा उसमें आपका ये सेट हो जाएगा। और अगर मान लो थोड़े से दो चार फंदे ज़्यादा बनाने हैं तो उसमें ये डिज़ाइन जो है तीन प्लस एक, चार चार फंदे और बढ़ा लें, तो उस हिसाब से इसको ले अगर नीचे से बनाना है तो इसका मैं एक तरीका और बता देती हूँ ये कैसे बनाना है। ये डिज़ाइन जो है हम फंदे डाल लिए जैसे मान लो जितने, और ऊपर तो हम बाद में फंदे यहाँ से उठा के बना लेंगे, पहले इसको बॉर्डर को इधर को बना लो, तो उसमें हमें हिसाब लगाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि बहुत लोगों को बड़ा कन्फ्यूज़न हो जाता है कि कितना फंदे डालने, तो इसमें ज़्यादा कुछ हिसाब लगाने की ज़रूरत नहीं है इस डिज़ाइन में। अगर हम इस तरीके से ये बनाएंगे। अब देखिए मैंने थोड़े से फंदे डाल लिए, मैं बता देती हूँ, ज़्यादा फंदे डालूंगी तो वीडियो बड़ी हो जाएगी, इसलिए मैंने थोड़े से फंदे डाले हैं। और इसमें हम शुरू कैसे करें, मान लो अगर मुझे नब्बे फंदों का स्वेटर बनाना है पैंतालीस जोट का, तो मैं नब्बे फंदे यहाँ डाल लिए। नब्बे फंदे डालने के बाद मुझे इस हिसाब से फंदे लेने हैं, तीन उल्टे एक सीधा, तीन उल्टे एक सीधा। ये एक फंदा इधर और एक इधर मैंने एक्स्ट्रा लिया हुआ है, तो इस हिसाब से बना लें। ये मैंने उल्टी सीधी बना ली सिलाई, तीन उल्टे एक सीधा, तीन उल्टे एक सीधा। अब ये फ्रिल हमें शुरू कैसे करनी है, ये देखिए। अब ये एक जो सीधा फंदा है इसके हमें तीन फंदे बनाने हैं। ये देखिए तीन बना लिए। अब ये पूरी सिलाई इसी तरह से बनानी है। पहली सिलाई तीन उल्टे और जो ये एक फंदा मैंने सीधा बनाया इसमें से हमें तीन फंदे बनाने हैं।
ये देखिए, सीधी सिलाई एक बना ली। जो सीधा फंदा है इस पर मैंने एक से तीन बनाए। अब उल्टी सिलाई मुझे पूरी सीधे पे सीधी और उल्टी पे उल्टी बनानी है। ये मैं पूरी बना के फिर दिखाती हूँ। तीन उल्टे, ये एक पहला फंदा उतार लिया, तीन उल्टे बनाए। फिर जो ये एक में से तीन बनाए थे, ये तीनों फंदे सीधे बनाने हैं। उधर से सीधे होंगे, इधर से उल्टे होंगे। अब ये पूरी सिलाई मैं ऐसे ही बना लेती हूँ, तीन सीधे और तीन उल्टे, क्योंकि हर बार जो एक के तीन बने हैं, फिर उसके बाद फिर एक फंदा इधर बढ़ेगा, एक इधर, हर बार बढ़ता हुआ जाएगा और वो सारे इधर से उल्टे बनेंगे, इधर से सीधे। अब देखिए, अब एक में से पहले हमने तीन बनाए और फिर हमारे पांच बन गए। अब हमारे सात फंदे बनेंगे। पहले फंदे से ही हर बार हमें एक फंदा बढ़ाना है। जो नीचे वाला फंदा है वो उठाना है हमें। ये नीचे वाला फंदा उठाना है, ये वाला, ये वाला, इसके नीचे वाला, ये वाला फंदा, जिससे कि फिनिशिंग भी हमारी अच्छी रहेगी। ये देखिए, दोनों साइड से हमें इस तरीके से फंदे बढ़ाने हैं। ये देखिए, अब इस वाले फ्रिल पे तो हमारे नीचे से फंदे ऊपर की तरफ घटते हुए जाते हैं, एक इधर से घटाना होता है, एक इधर से घटाना होता है। और इस वाले पे हमें ऊप नीचे से इधर ऊपर से लेके और आगे तक इनको एक एक करके बढ़ाना है, जितने भी हमें साइज की बनानी है। अब मैं आपको ये नौ फंदों की बनाई थी पहले, नौ फंदों की ही बना के दिखाऊंगी। ये देखिए, ये फंदा एक बढ़ाना है हमें इधर पहले में ही, और फिर एक लास्ट में सीधे फंदे पे।
अब देखिए सात फंदे हो गए, एक दो तीन छः और एक सात। ये देखिए अब ये पूरी सिलाई ऐसे ही बनानी है। ये देखिए अब इसमें सात सात फंदे हो गए। अब एक एक फंदा और एक्स्ट्रा बढ़ा लेते हैं इधर से, सात सात नौ नौ फंदे की हो जाएगी ये। और इसके बाद अगर आप बड़ा बनाना चाहते हैं तो इसको और आगे तक कितना भी बड़ा बना सकते हैं। ये देखिए अब इसमें हम ऐसे नौ फंदे बढ़ गए। अब ये मैं पूरी सिलाई बना के और फिर दिखाती हूँ आपको कैसे इसको बंद करना है या आगे इसको कितना बड़ा बनाना है। नौ के बजाय आप ग्यारह पंद्रह, ये मैं थोड़ा सा बड़ा बना के दिखाती हूँ आपको। फंदे आप पहला जो फंदा बढ़ाएं आप थोड़ा फिनिशिंग के साथ बढ़ाएं। ये देखिए फ़र्क इतना होता है कि जब हम नीचे से बनाते हैं तो हम घटाते हुए जाते हैं, ऊपर से बनाते हैं तो हम बढ़ाते हुए, बस इतना फ़र्क है, डिज़ाइन वही बनेगा सेम। ये देखिए इसमें जो सीधे फंदे हैं अभी ये नौ नौ फंदे हो गए हैं, तीन उल्टे नौ फंदे। जैसे हमने ये ऐसे शुरू किया था नीचे से ऐसे, तो ये देखिए ऐसे नौ तीन नौ तीन, तो ये जब हम यहाँ बंद कर देंगे तो इतने बड़े साइज की हो जाएगी ये। अब मैं इसमें आपको ये नौ फंदे की है तो मैं इसमें तेरह तेरह फंदे करूँगी, थोड़ी सी बड़े साइज की हो जाएगी। फिर आप देखना आपको कौन सी अच्छी लगेगी और फिर कैसे बंद करते हैं और कैसे इधर से फंदे उठाते हैं वो सब मैं इसमें बताऊंगी। ये देखिए अब लास्ट में अब ये एक दो तीन चार पाँच, अब ये ग्यारह फंदे इसमें हो जाएंगे। और फंदे का आप थोड़ा सा ध्यान रखें, फिनिशिंग के साथ ही बढ़ाएं। ये देखिए या तो ये पहला फंदा ऐसे बना के बढ़ा लें और या फिर नीचे से उठा के, जैसे आपको सही लगे। फंदे उठाने का सबका तरीका अलग अलग होता है। बढ़ाना है हमें साइड में, एक इधर और एक इधर। ये देखिए अब इधर ये ग्यारह हो गए, ग्यारह ग्यारह फंदे हो गए। अब ये लास्ट में अब हमें इनको बंद करना है। अब मैं इनको सबको घटा दूँगी। उल्टी सिलाई में इनको घटाना है। उल्टी सिलाई में घटाने का ये फ़ायदा होगा कि इधर हमारा ये जो किनारी है ना, ये बिल्कुल सही आएगी। ये देखिए, इस तरीके से ये किनारी आएगी। अब मैं ये घटा लेती हूँ पहले सारे। ये देखिए, ऐसे बना लो या ऐसे बना लो, बनेगी बिल्कुल सेम। अब इसमें फंदे कैसे उठाने हैं, अब ये देखिए, इधर से हम फिर इसमें या तो हम धागे के साथ फंदे उठाते हैं ऐसे, जितने फंदे हमें उठाने हैं एट्टी एट्टी, नाइन्टी, हंड्रेड, जितने भी, अब हम इस तरीके से इसमें फंदे उठा सकते हैं। जैसे भी धागे के साथ उठाने हो धागे के साथ उठा लो, वैसे भी उठा सकते हैं, जैसे सही लगे आपको। और तरीका यही होगा इनका बनाने का। ये थोड़ा सा आसान इसलिए हो जाता है कि इसमें हमें फंदों का हिसाब नहीं लगाना पड़ता, कम ज़्यादा रह जाते हैं वो दिक्कत भी नहीं होती। और नीचे से हमें पूरा हिसाब लगाना पड़ेगा, नहीं तो ऊपर फंदे हमारे कम ज़्यादा रह जाएंगे। और अगर आपको 80 फंदे का बनाना है तो आपको 245 फंदे डालने हैं, और अगर 90 फंदों का बनाना है तो आपको 270 फंदे डालने होंगे, 70 से 75, 270 से 75, क्योंकि ये 9 फंदे एक फंदा हो जाता है ऊपर आके। और फंदों के हिसाब से आप हिसाब लगा लें और ज़्यादा फंदे डाल लें थोड़ा सा, इधर बाद में उधेड़ दें अगर आपको हिसाब में कुछ गड़बड़ होती है लगाने में। कई बार होता है, कितना भी एक्सपर्ट बंदा हो तो हमारे जो फंदे हैं ना थोड़े ज़्यादा कम हो जाते हैं। तो जब हम फंदे डालते हैं जो इधर हम इस धागे से फिर उधेड़ देते हैं उनको। तो और फिर भी कुछ पूछना होगा तो आप कमेंट में लिखकर मुझे बता देना, मैं उसी तरीके से फिर अगली वीडियो डाल दूँगी। अगर आपको ये तरीका अच्छा लगता हो तो आप इस तरीके से बना सकते हैं। और जैसे ये देखिए, ये जाली है, यहाँ आप मोती लगा लें, जैसे मैंने ये फ्लावर बनाए हैं इस तरीके से। ये देखिए, आप यहाँ ऐसे इस पे मोती भी लगा सकते हैं। इस तरीके से। और फ्लावर बनाने हैं तो ऊन से फ्लावर बना सकते हैं। और वैसे मैंने ये वीडियो में शेयर किए हुए हैं फ्लावर, अगर आप कहोगे तो मैं दोबारा से ये डाल दूँगी वीडियो इनकी। और ये एक डिज़ाइन बनाया है मैंने, इस तरह का डिज़ाइन भी डाल सकते हैं ऊपर। आने वाली वीडियो में मैं काफ़ी डिज़ाइन आप देखोगे दोस्तों। और कैसा लगा मेरा वीडियो आप मुझे बताना, और कुछ और भी पूछना होगा कमेंट करके आप पूछ सकते हैं। और जिन दीदी ने कमेंट किया था उनको मैंने बता दिया कि अगर आपको अस्सी में डालने हैं तो इतने डालने होंगे और ज़्यादा में डालने हैं तो जितने भी फंदे हैं आप उस हिसाब से इसमें, जैसे यहाँ ये तीन और नौ, तीन और नौ के हिसाब से फिर ऊपर हिसाब लगा लें। और सबसे बढ़िया तरीका ये है कि अपना नीचे से आप फंदे जितने आपको डालने हैं उस हिसाब से ऐसे बॉर्डर बनाएं, तो इसको आप कितना भी बड़ा बना लें, और भी बड़ा बना सकते हैं। अगर बड़ा बच्चा है दस बारह साल का तो इसमें पंद्रह, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस फंदों तक का आप फ्रिल बना सकते हैं। वो आपके अपने ऊपर है, आप कितने बड़े बच्चे की बना रहे हैं। फिर इसमें चाहे मोती लगाएं या आप उसमें कढ़ाई करें। अब मैं इसमें यहाँ कढ़ाई करूँगी, फिर आपको दिखाती हूँ।